स्टूडेंट, गुड मॉर्निंग। आप सभी को ऑनलाइन क्लासेस में स्वागत है। आज हम लोग सेवन क्लास के हिस्ट्री में पढ़ने जा रहे हैं दिल्ली के सुल्तान। तो इसका एक पार्ट वीडियो मैं आप लोगों को भेज चुकी हूँ, जिसमें मैंने पढ़ाया कि दिल्ली के सुल्तान चैप्टर में किस तरह से इसको मध्यकालीन इतिहास भी कहते हैं बच्चों, मिडिल पीरियड, क्योंकि इसके बाद ही हमारे देश पर अंग्रेज़ों का शासन हुआ। और दिल्ली सुल्तान के पहले यहाँ पे हिंदू राजाओं का राज्य था, जिसमें से राजपूतों का चौहान और तोमर तोमर और चौहान राजपूत जो थे वो शासन कर रहे थे। इससे पहले उसमें इन लोगों ने ही बारहवीं सदी में दिल्ली को केंद्र बनाया। इसके पहले दिल्ली कभी केंद्र नहीं था। तो आइए अब कुछ प्रमुख राजाओं और उसके शासनकाल के बारे में हम लोग जानते हैं। तो हम लोग ममलूक वंश, कुतुबुद्दीन ऐबक और इल्तुतमिश पढ़ चुके थे बच्चों। आज हम लोग पढ़ेंगे रजिया बेगम के बारे में। इल्तुतमिश, कुतुबुद्दीन ऐबक के बाद इल्तुतमिश गद्दी पर बैठा। ये भी एक गुलाम था। पिछले वीडियो में मैं बता चुकी हूँ आप लोगों को। इल्तुतमिश की पुत्री थी, बेटी थी रजिया सुल्तान। इल्तुतमिश के जितने भी संतान थे, बेटे थे, उन सब में योग्य रजिया सुल्तान थी। उनके भाई इतने योग्य नहीं थे। लेकिन कुतुबुद्दीन ऐबक के बाद इल्तुतमिश जब बैठा गद्दी पर, तो उनकी मृत्यु के बाद उनका पुत्र रुकनुद्दीन फिरोज गद्दी पर बैठा, लेकिन वो अयोग्य साबित हुआ और जन विद्रोह यानी जनता के विद्रोह के कारण उसे गद्दी से हटा दिया गया और उसके जगह पे रजिया को गद्दी पर बैठाया गया। और वो दिल्ली की प्रथम और अंतिम शासक महिला थी। महिला शासक इसके पहले कोई नहीं हुआ था और इसके बाद भी कोई नहीं हुआ। रजिया का चार वर्ष का अल्प शासनकाल होने पर भी अत्यंत महत्वपूर्ण है और केवल मात्र चार वर्ष ही शासन की, लेकिन इसका शासनकाल बहुत ही महत्वपूर्ण है। उसने महिला वस्त्र त्याग कर पुरुषों द्वारा धारण किए जाने वाला कब्बा यानी कुर्ता और कुलाह एक प्रकार की पगड़ी को अपनाया। रजिया ने सर्वप्रथम तुर्क सामंत वर्ग की शक्ति को तोड़ने और गैर तुर्क शासक वर्ग की शक्ति संगठित करने का प्रयास किया।
सामंतों का वर्ग पुरुष प्रधान समाज में एक महिला की सत्ता के आगे सिर झुकाने को तैयार नहीं था। और सामंतों का वर्ग जो था, पुरुष प्रधान वर्ग था तो एक महिला को गद्दी पर बैठता हुआ देखना उनके लिए बहुत ही मुश्किल काम था और उनके आगे सिर झुकाना। क्योंकि पुरुष प्रधान समाज में पुरुष वर्ग एक महिला के आगे, एक महिला के आगे सिर झुकाने और उसकी आज्ञा मानने के लिए तैयार नहीं थे। इस्लाम के उलेमा भी उसे धर्म विरुद्ध मानते थे। दूसरी ओर उलेमा के मतानुसार इस्लाम में महिला को सुल्तान का पद ग्रहण करने की अनुमति नहीं थी। कुछ इतिहासकार तुर्क सरदारों की महत्वाकांक्षा को ही रजिया की असफलता का कारण मानते हैं और कुछ इतिहासकारों का मानना है कि तुर्क सरदार यानी इसके संगठन में जो चालीस, जिसको चालीसा दल कहा जाता था और इसकी नियुक्ति तो यहाँ पे जैसे कि हम लोग देखें इल्तुतमिश में चालीस दलों का एक संगठन था, तुर्कान ए चहलगानी, जिसको चालीसा दल भी कहा जाता था और इसी के कारण रजिया की रजिया असफल हुई या उसे गद्दी से हटना पड़ा। कई इतिहासकारों ने रजिया की भूरी भूरी प्रशंसा भी की है। इतिहासकार मिनहाज उस सिराज ने लिखा है कि रजिया एक महान शासक थी, बुद्धिमान, न्यायप्रिय, उदारचित और प्रजा की शुभचिंतक, प्रजापालक और अपनी सेनाओं की कुशल नेत्री थी। उसमें बादशाहत के सभी गुण विद्यमान थे सिवाय नारीत्व के, और उसकी असफलता का सिर्फ नारी होना ही एक कारण था, क्योंकि जो चालीसा, जो चालीस दल संगठन में थे, इन लोगों ने ही इनका विरोध शुरू कर दिया था। इसी कारण मर्दों की दृष्टि में उनके सभी गुण बेकार थे। के ए निजामी ने लिखा है, इस बात से इनकार नहीं किया जा सकता कि इल्तुतमिश के उत्तराधिकारों में वह सबसे श्रेष्ठ थी और इल्तुतमिश के उत्तराधिकार जितने उनके पुत्र थे उस सब में रजिया सुल्तान सबसे योग्य और श्रेष्ठ थी। उसके बाद गद्दी, रजिया के बाद गद्दी पर बैठा बलबन। बलबन ने सुल्तान की प्रतिष्ठा को स्थापित करने एवं अपने विरोधियों के दमन के लिए लौह एवं रक्त की नीति अपनाई। उसने चालीस दल का दमन किया। ये जो चालीस दल का था जिसके कारण रजिया को गद्दी छोड़नी पड़ी, उसको दमन किया, मतलब उसका खात्मा किया। वह निरंकुश राजस राजत्व के सिद्धांत पर विश्वास रखता था। उसके अनुसार सुल्तान पृथ्वी पर ईश्वर की प्रतिनिधि होता है। उसने ईरानी त्योहार नौरोज उत्सव मनाना शुरू किया।
उसने दरबार में सिजदा एवं पैबोस नामक ईरानी प्रथा की शुरुआत की। उसके बाद गद्दी पर बैठा खिलजी वंश। खिलजी वंश उसके बाद गद्दी पर बैठा। खिलजी वंश का संस्थापक फिरोज खिलजी था, जिसने सत्ता पर अधिकार करने के बाद जलालुद्दीन जलालुद्दीन की पदवी धारण की। उसने उन्नीस सौ सॉरी बच्चों, उसने उन्नीस सॉरी उसने बारह सौ नब्बे ईस्वी से बारह सौ छियानवे ईस्वी तक शासन किया। खिलजी शासकों के समय दिल्ली सल्तनत का चरम विकास हुआ और खिलजी वंश के समय दिल्ली का बहुत अधिक विकास हुआ। उसके बाद गद्दी पर बैठा अलाउद्दीन खिलजी। अलाउद्दीन का 20 वर्ष का शासनकाल सल्तनत के इतिहास का एक महत्वपूर्ण अध्याय है। वह एक दूरदर्शी शासक था। सबसे पहले उसने गुजरात, मालवा और राजपूताना पर अधिकार जमाया। इसके बाद दक्षिण विजय की योजना बनाई। उसमें उसे अपार धन संपत्ति हाथ लगी। इससे सल्तनत का केंद्रीय कोष समृद्ध हुआ। अलाउद्दीन ने कर प्रणाली में व्यापक सुधार किया। सर्वप्रथम उसने दोआब यानी गंगा और जमुना नदी के बीच का क्षेत्र में लगान की दर में वृद्धि के आदेश दिए। सेना में सुधार के लिए उसने अनेक कार्य किए। अलाउद्दीन पहला शासक था जिसने सेना सैनिकों का हुलिया लिखने और घोड़ा दागने की प्रथा शुरू की। शेरशाह और अकबर ने भी इस प्रथा को जारी रखा। कुतुब मीनार के पास उसने अलाई दरवाज़ा का निर्माण कराया था और मध्यकालीन इतिहास के समय यानी कि मुगलों के समय बहुत सारे भवनों का निर्माण कराया गया था। अलाउद्दीन का बाजार नियंत्रण। अलाउद्दीन खिलजी ने बाजार नियंत्रण पर विशेष जोर दिया। इसकी विस्तृत जानकारी जियाउद्दीन बरनी की तारीख फिरोज शाही से मिलती है। अलाउद्दीन ने इसके तहत कई नए पदों का सृजन किया।
दीवान ए रियासत, यह व्यापारियों एवं बाजार पर पूर्णतः नियंत्रण रखता। शाह शाहना ए मंडी यह बाजार का अधीक्षक होता था, जहाँ सभी व्यापारियों को इनके दफ्तर में अपने को पंजीकृत कराना पड़ता था। वरीद प्रत्येक बाजार का निरीक्षण करता था। उसने व्यापारियों में बेईमानी रोकने के लिए कम तौलने वाले व्यक्ति के शरीर से उतना ही मांस काटने का आदेश देता था। इतना कड़ा सजा देता था, अगर कोई व्यापारी या दुकानदार कम सामान तौलता था तो उसके शरीर से उतने मांस को काट कर निकाल लिया जाता था। इन प्रयासों के तहत बाजार में वस्तुओं की कीमतों पर अंकुश लगा। अमीर खुसरो के अनुसार अलाउद्दीन के बाजार नियंत्रण का उद्देश्य आम लोगों को राहत पहुंचाना था। उसके बाद खिलजी वंश के बाद आया तुगलक वंश। गयाउद्दीन तुगलक ने बारह सौ सॉरी तेरह सौ बीस ईस्वी में तुगलक वंश की नींव डाली। इसके पाँच वर्ष बाद मुहम्मद बिन तुगलक गद्दी पर बैठा। वह कुशल और साम्राज्यवादी शासक था। इसने लगभग अढ़ाई दशक तक शासन किया। उसने दक्षिण के राज्यों पर अधिकार जमाए रखने के लिए 1326 ईस्वी में राजधानी दिल्ली से दौलताबाद परिवर्तित कर दिया। राजधानी दिल्ली थी, उसको उसने उठाकर दौलताबाद में उसे परिवर्तित कर दिया। उसने सिक्कों में सुधार कर अनेक प्रकार के सिक्के जारी किए। मुहम्मद बिन तुगलक ने सांकेतिक मुद्रा का प्रचलन प्रारंभ किया। उसके शासनकाल में मोरक्को की यात्रा इब्न बतूता भारत आया था। उसके समय ही दक्षिण भारत में विजयनगर साम्राज्य की स्थापना हरिहर व बुक्का नामक दो भाइयों ने की थी। अंडरलाइन कीजिएगा बच्चों यहाँ पे। दक्षिण भारत में विजयनगर साम्राज्य की स्थापना दो भाई थे जिनका नाम था हरिहर और बुक्का ने की थी। उसने दीवान ए अमीर को ही यानी कृषि विभाग की स्थापना की। वह अरबी, फारसी सहित कई भाषाओं एवं ज्ञान में पारंगत था। इसके बावजूद उसके कई निर्णय विवादों से भरे रहे। Ibn Battuta Ibn Battuta Morocco का निवासी था। वह सुल्तान महमूद मुहम्मद बिन तुगलक के कार्यकाल में भारत आया था। सुल्तान ने उन्हें दिल्ली का काजी नियुक्त किया। उसने मुहम्मद बिन तुगलक के समय की घटनाओं का वर्णन अपनी पुस्तक रेहला में किया है।
उसके बाद गद्दी पर बैठा फिरोज शाह तुगलक। मोहम्मद बिन तुगलक के बाद फिरोज शाह तुगलक शासक बना। कहा जाता है कि मोहम्मद बिन तुगलक के समय से ही सल्तनत का विकास शुरू हुआ था। मोहम्मद बिन तुगलक के बाद फिरोज शाह तुगलक शासक बना। उसके शासनकाल में राज्य एवं प्रजा दोनों संपन्न थे। सिंचाई कर लेने वाला वह सल्तनत काल का पहला शासक था। उसने हिसार, फिरोजाबाद व जौनपुर शहर को बसाया। उसने दासों के लिए दीवान ए बदगान बंदगान नामक विभाग की स्थापना की। उसके बाद गद्दी पर बैठा सैयद वंश। दिल्ली में तुगलक वंश के बाद सैयद वंश का शासन आरंभ हुआ। इस वंश की स्थापना खिज्र खां ने की थी। उसे अमीर तैमूर ने अपना राज्यपाल नियुक्त किया था। उसने दिल्ली के वास्तविक शासक दौलत खां को पराजित कर सैयद वंश की नींव रखी। वह अपनी लोक कल्याणकारी गतिविधियों का लोक कल्याणकारी गतिविधियों का मानवीय दृष्टिकोण के लिए दिल्ली की जनता के बीच काफ़ी लोकप्रिय था। इसके बाद सुल्तान आपसी लड़ाई में उलझे रहे। चौदह सौ इक्यावन में लोदी वंश की स्थापना हुई। लोदी वंश। हम लोग पढ़ेंगे लोदी वंश के बारे में। दिल्ली सल्तनत के राजवंशों में लोदी वंश अंतिम था। चौदह सौ इक्यावन ईस्वी में बहलोल लोदी ने लोदी वंश के नाम से प्रथम अफगान राज्य की स्थापना की। उसका अधिकतर समय विद्रोहों के दमन में बीता। बहलोल लोदी दिल्ली सल्तनत के सभी शासकों में सर्वाधिक समय तक, यानी अड़तीस वर्ष तक उसने शासन किया था। कौन? बहलोल लोदी ने। उसने दिल्ली सल्तनत की खोई हुई प्रतिष्ठा को पुनः स्थापित किया। जौनपुर का दिल्ली सल्तनत में विलय उसकी सबसे बड़ी उपलब्धि थी। सिकंदर लोदी। सिकंदर लोदी का मूल नाम था निजाम खां। बहलोल लोदी की मृत्यु के बाद वह चौदह सौ नवासी ईस्वी में दिल्ली का सुल्तान बना। उसने सीमा विस्तार के साथ आर्थिक सुधारों पर भी जोर दिया था।
भूमि की माप के लिए गज ए सिकंदरी नामक प्रमाणिक माप प्रारंभ किया, जिसमें उनचालीस खाने थे और यह मुगल काल तक प्रचलित रही। सिकंदर मोदी ने आगरा शहर की स्थापना की, उसका मकबरा दिल्ली में है। उसके बाद गद्दी पर बैठा इब्राहिम लोदी। सिकंदर लोदी की मृत्यु के पश्चात उसका ज्येष्ठ पुत्र इब्राहिम लोदी 22 नवंबर 1570 को गद्दी पर बैठा। और राजा महाराजाओं के समय एक परंपरा और प्रथा थी कि जो प्रथम पुत्र होता था, सबसे बड़ा पुत्र होता था, संतान होता था, वही गद्दी पर बैठता था। वह लोदी वंश का अंतिम शासक था। इसी समय इसी समय में 1526 1526 ईस्वी में पानीपत का प्रथम युद्ध हुआ, जिसमें बाबर ने इब्राहिम लोदी को पराजित कर भारत में नए राजवंश मुगल वंश की स्थापना की। मुगल वंश के बारे में आप अगले अध्याय में विस्तृत से पढ़ेंगे। बाबर आया, मुगल काल का प्रारंभ होता है बाबर के समय से, और बाबर आया था भारत 1526 ईस्वी में। पानीपत की प्रथम लड़ाई के समय इब्राहिम लोदी को उसने पराजित कर किया था और मुगल वंश की नींव डाली थी। दिल्ली सल्तनत का विस्तार। दिल्ली सल्तनत के शासकों ने समय समय पर अपनी सीमा का विस्तार किया। तेरहवीं सदी के आरंभिक समय में सल्तनत का क्षेत्र विस्तृत नहीं था। कुतुबुद्दीन ऐबक ने साम्राज्य विस्तार पर ध्यान देते हुए बंगाल, बिहार और ग्वालियर पर अधिकार जमाया। क्षेत्र विस्तार में कई कठिनाइयाँ भी थी। दिल्ली से दूर बंगाल और सिंध तक के प्रांतों का नियंत्रण बहुत कठिन था। शासकों द्वारा बगावत, युद्ध या खराब मौसम के कारण भी दिल्ली सल्तनत के अधीनस्थ राज्यों का संपर्क टूट जाता था। अफगानिस्तान की ओर से हमला होने की आशंका भी बनी रहती थी। बाद के दिनों में साम्राज्य मुख्य रूप से गयाउद्दीन गयासुद्दीन बलबन, अलाउद्दीन खिलजी और मुहम्मद बिन तुगलक के शासनकाल में देखने को मिलता है। भारत में आरिज यानी सैन्य विभाग की स्थापना सर्वप्रथम बलबन ने की थी। उसने आंतरिक विद्रोहों का दमन बलपूर्वक किया। अलाउद्दीन खिलजी के समय दिल्ली सल्तनत का प्रसार दक्षिण भारत तक हो गया। अलाउद्दीन की दक्षिण विजय का श्रेय मलिक काफूर को जाता है। उसने देवगिरी, तेलंगाना द्वारा समुद्र व पांड्य मदुरा में सुल्तान को जीत दिलाई। आगे चलकर मुहम्मद बिन तुगलक ने भी उत्तरी और दक्षिणी भारत के मध्य प्रशासनिक और सांस्कृतिक एकता स्थापित करने का प्रयत्न किया। दिल्ली सल्तनत की सेनाओं की शुरुआत व्यवस्था अपेक्षाकृत कमज़ोर थी, मगर डेढ़ वर्ष सौ वर्ष बाद मुहम्मद तुगलक के राजकाल के अंत तक इस उपमहाद्वीप का एक विशाल क्षेत्र इसके युद्ध अभियान के अंतर्गत आ चुका था। इसने शत्रुओं की सेनाओं को पराजित किया और शहरों पर कब्जा किया। इसके सूबेदार और प्रशासक मुकदमों में फैसले सुनाते थे और साथ ही किसानों से कर भी वसूलते थे। बारहवीं सदी के आखिरी दशक में कुव्वत उल इस्लाम मस्जिद तथा उसकी मीनारें बनी। यह जामा मस्जिद दिल्ली के सुल्तानों द्वारा बनाए गए सबसे प्रथम शहर में स्थित है। इतिहास में इस शहर को देहली ए कुहना कहा गया है। बाद में इस मस्जिद का इल्तुतमिश और अलाउद्दीन खिलजी ने और विस्तार किया। मीनार तीन सुल्तानों कुतुबुद्दीन ऐबक, इल्तुतमिश और फिरोज शाह तुगलक द्वारा बनवाई गई थी। मस्जिदें, यह अरबी का शब्द है जिसका शाब्दिक अर्थ है ऐसा स्थान जहाँ मुसलमान अल्लाह की आराधना में सजदा करते हैं, यानी कि घुटने और माथा टेक कर प्रार्थना करते हैं। जामा मस्जिद, मस्जिद जामी वह मस्जिद होती है जहाँ अनेक मुसलमान एकत्र होकर साथ साथ नमाज़ पढ़ते हैं। नमाज़ की रस्म के लिए सारे नमाजियों को, सारे नमाजियों में से सबसे अधिक सम्मानीय और विद्वान पुरुष को इमाम यानी नेता के रूप में चुना जाता है। इमाम शुक्रवार की नमाज़ के दौरान धर्मोपदेश यानी खुतबा भी देता है। नमाज़ के दौरान मुसलमान मक्का की तरफ़ मुँह करके खड़े हो जाते हैं। भारत में मक्का पश्चिम की ओर पड़ता है। मक्का की ओर की दिशा को ही किबला कहा जाता है। अंडरलाइन कीजिएगा बच्चों, मक्का की ओर की दिशा को किबला कहा जाता है। बेगमपुरी मस्जिद, यह मोहम्मद बिन तुगलक के राज्यकाल में दिल्ली में उसकी नई राजधानी जहांपनाह की मुख्य मस्जिद के तौर पर, देखिए यहाँ और भी मस्जिदों का फोटो दिया हुआ है।
मोठ मोठ की मस्जिद सिकंदर लोदी के शासनकाल में उसके मंत्री द्वारा बनाई गई थी। अब हम लोग इसके बाद अगला वीडियो में पढ़ेंगे बच्चों दिल्ली सल्तनत की शासन व्यवस्था, नहीं तो वीडियो बहुत लंबा हो जाएगा। इसको हम लोग तीन भाग में बांट देंगे। ये दूसरा भाग था, तीसरा भाग एक पार्ट और बनाना होगा, तब आप लोग को अच्छी तरह से समझ में आएगा। और बच्चों वीडियो को ध्यान से देखिए, किताब को सामने रखिए और वीडियो देखिए और समझिए। अगर नहीं समझ में आता है तो मुझे फ़ोन करके आप लोग पूछ भी सकते हैं। और इसे लाइक कीजिए और सब्सक्राइब कर लीजिए बच्चों, ताकि मैं जब अगला वीडियो डालूं तो इसका लिंक आप तक पहले पहुंच जाए। और इसे लाइक ज़रूर कीजिए ताकि मुझे पता चले कि आप लोग पढ़ रहे हैं। धन्यवाद बच्चों।